बेहतर बिजाई एवं अनुकूल मौसम के कारण चालू खरीफ मार्केटिंग सीजन के दौरान मूंगफली एवं सोयाबीन के उत्पादन में अच्छी बढ़ोतरी होने के आसार हैं, मगर अरंडी तथा नाइजर सीड की पैदावार घटने की संभावना। तिल तथा सूरजमुखी का उत्पादन गत वर्ष के लगभग बराबर रह सकता। फसलों की कटाई तैयारी पहले ही आरंभ हो चुकी है। केंद्रीय कृषि मंत्रालय ने खरीफ कालीन तिलहन फसलों का पहला अग्रिम उत्पादन अनुमान जारी कर दिया। पिछले साल के मुकाबले इसका कुल उत्पादन इस वर्ष दो सौ इकतालीस दशमलव छह दो लाख टन से पंद्रह दशमलव आठ तीन लाख टन बढ़कर दो सौ सत्तावन दशमलव चार पाँच लाख टन पर पहुंचने का अनुमान लगाया गया। इसके तहत खासकर मूंगफली का उत्पादन छियासी दशमलव छह शून्य लाख टन से सत्रह लाख टन उछलकर एक सौ तीन दशमलव छह शून्य लाख टन, सोयाबीन का उत्पादन एक सौ तीस दशमलव छह दो लाख टन से दो दशमलव नौ आठ लाख टन बढ़कर एक सौ तैंतीस दशमलव छह शून्य लाख टन तथा तिल का उत्पादन तीन दशमलव नौ पाँच लाख टन से तीन हजार टन सुधरकर तीन दशमलव नौ आठ लाख टन पर पहुंचने की उम्मीद व्यक्त की गई है। जबकि सूरजमुखी का उत्पादन साठ हजार टन होने की संभावना है, जो गत वर्ष के बराबर ही है। दूसरी ओर अरंडी की पैदावार पिछले साल के उन्नीस दशमलव पाँच नौ लाख टन से चार सौ छह लाख टन घटकर इस बार पंद्रह दशमलव पाँच तीन लाख टन तथा नाइजर सीड की पैदावार सत्ताईस हजार टन से तेरह हजार टन गिरकर चौदह हजार टन पर सिमट जाने की संभावना। मूंगफली एवं अरंडी के सबसे प्रमुख उत्पादक राज्य गुजरात में पैदावार के आंकड़ों में ज्यादा उलटफेर हुआ। मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में सोयाबीन फसल की हालत लगभग सामान्य रही। Bureau report, Market Times TV.